तेरे बिन सानू सोहणिया कोई होर नहीं लभना, जो दवे रूह नूं सकून चुके जो नखरा मेरा। वे मैं सारा घुम के वेखिया अमरीका रूस मलेशिया, ना किते भी कोई फर्क सी, हर किसे दी कोई शर्त सी। कोई मंगदा मेरे सी समां, कोई हुंदा सीरत तैफ दा, कोई मंगदा मेरी सी वफा, ना को मंगदा मेरियां बला। तेरे बिन होर ना किसे मंगनी मेरियां बला, तेरे बिन होर ना किसे करनी धुੱਪ विच छां।
ये आवाज़ आप पहचान गए होंगे, ये गाना आप जानते होंगे, इन्हें किसी पहचान की ज़रूरत नहीं, पर बता देते हैं आपको बीबीसी हिन्दी के इस facebook live में हमारे साथ है रब्बी शेरगिल। इनकी आवाज़ आप बहुत बार सुन चुके हैं, चाहे वो बुल्ला की जाना हो, चाहे तेरे बिन हो, या फिर जब तक है जान का वो गाना हो बुल्ला की लबदा फिरे। आ, जी आ, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत शुक्रिया यहाँ बुलाने के लिए।
आ, छल्ला की लबदा फिरे गाना था। <laughs> अच्छा, मैं आपके साथ हूँ सुमिरन। आ, इतने ज़बरदस्त गाने हैं रब्बी शेरगिल के, लगातार आते हैं। रब्बी शेरगिल जी बीच बीच में कहाँ गायब हो जाते हैं?
देखिए, मैं जो है आ, अपनी खुशी गमी, लोगों की खुशी गमी, लोगों की उदासी इनमें गायब हो जाता हूँ। और देखिए, मेरे लिए हमेशा music was always a means of saying what I wanted to say. मैं कुछ कहना चाहता हूँ हमेशा, तो जब मेरे पास कहने के लिए नहीं होता है तो मैं थोड़ा सा उसको खोजने चला जाता हूँ। तो मेरी जो खोज है वो एक गीत की खोज है। तो गीत जहाँ मुझे ले जाता है मैं वहाँ चला जाता हूँ।
तो अक्सर हमने देखा है कि ज़बरदस्त गाने लेकर आप आते रहते हैं। आ, वक्त में अगर हम थोड़ा पीछे जाएं तो जब आपने शुरुआत की थी तो कुछ विज्ञापनों के लिए आपने म्यूज़िक दिया और आ, कुछ बैंड, एक बैंड भी आपने बनाया था जो शायद आ, काफिर करके, जो शायद वक्त के साथ उसमें बहुत बदलाव आए और वो बैंड ज़्यादा नहीं आ, आप एक साथ रहे। आप उसके बाद लेकर आए बुल्ला की जाना गाना। क्या आपको लगता है कि वो कहीं ना कहीं आपके जो उस वक्त ख्याल थे, उस वक्त की जो आपकी अपनी जर्नी थी, कहीं ना कहीं उसी का एक अक्स था ये गाना बुल्ला की जाना? कहीं आप, आप भी खुद को ढूंढ रहे थे?
जी बिल्कुल, आ, मैंने हमेशा वही गाया है जो मैं गाना चाहता हूँ और जिसकी कोई ना कोई गूंज मेरे अंदर आ, मैं महसूस करता हूँ। तो बुल्ला जो है ये एक, आ, मैं बहुत से कलाम मैंने पढ़े थे, तो आप वही, मतलब मैं तो वही गाता हूँ जो मैं गाना चाहता हूँ। जी हाँ, जिसके साथ मेरी कोई आत्म स्वीकृति होती। तो जी बिल्कुल, सो it's ये एक पोएम थी जो मुझे बहुत ही पसंद आई, और मतलब और भी बहुत सी पोएम्स हैं बुल्ले शाह की जो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, but this one specially so.
बहुत से लोगों का परिचय बुल्ले शाह के साथ आपको रब्बी शेरगिल ने ही करवाया। बहुत से ऐसे लोग हैं जो शायद इतना नहीं जानते थे बुल्ले शाह के बारे में जब तक कि उन्होंने ये गीत नहीं सुना। तो अगर हम एक बार दोबारा ये गाना सुन लें, जब मैं स्कूल में थी तब मैंने गाना सुना और वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी जिसे कहते हैं कि पब्लिसाइज जिस तरह से किया गया वो कोई बड़े तरीके से नहीं था, बल्कि लोगों को गाना पसंद आता गया और लोगों ने इसे शेयर किया और इस गाने ने ऐसा मुकाम हासिल किया जो शायद ही किसी और गाने ने किया हो। तो एक बार अगर वो गाना हो जाए तो।
वे बुल्ला की जाणां मैं कौन, वे बुल्ला की जाणां मैं कौन, वे बुल्ला की जाणां मैं कौन, वे बुल्ला की जाणां मैं कौन। ना मैं मोमन विच मसीतां, ना मैं विच कुफर दियाँ रीतां, ना मैं पाकां विच पलीतां, ना मैं अंदर बेद कताबां, ना मैं रहिंदा भंग शराबां, ना मैं रहिंदा मस्त खराबां, ना मैं शादी ना गम ना की, ना मैं विच पलीती पाकी, ना मैं आबी ना मैं खाकी, ना मैं आतश ना मैं पान, बुल्ला की जाणा मैं कौन, बुल्ला की जाणा मैं कौन।
इस गाने का वीडियो भी बहुत इंटरेस्टिंग था, जिस तरह से शूट हुआ, एडिट हुआ, उसकी एक कहानी, क्योंकि हमने सुना है कि शायद एक वीडियो था जो बना और फिर रिजेक्ट हुआ, कुछ एक कहानी है इसके साथ एसोसिएटेड, क्योंकि वीडियो भी उतना ही खास है जितना कि ये गाना है।
आ, वीडियो जो बनाया है इसका वो बनाया आनंद सुरापुर ने, बहुत ही ज़बरदस्त निर्देशक हैं, बहुत सी उन्होंने एड फिल्म्स बनाई हैं। तो ये उनका आइडिया था, तो वो ज़्यादा कुछ बोलते नहीं थे, वो ये कहते थे कि मैं पूछता था आनंद कैसा वीडियो बना, कहता तो, वो हाँ, तो Ravi, so he was Hindi was not his you know mother tongue और फर्स्ट लैंग्वेज, तो ऐसे see you're this and this is India.
गिटार लेके चल,
So I said okay. So yeah, you're this and this is India. So I said okay, whatever that means.
तो समझ आ गई थी आपको?
So अरे उसका कोई चारा ही नहीं था, हमने कहा चलो ठीक है यार, whatever. So you take chances with people and uh, sometime it works out.
तो ज़बरदस्त तरीके से वर्कआउट किया। अ, अगर आज के म्यूज़िक सीन की बात की जाए, इतने पंजाबी गाने तो हमें सुनने को मिलते हैं, आ, लेकिन हिप हॉप का टच बहुत होता है। आपका टच एक सूफियान, आपका एक स्टाइल है सूफी, उसमें एक सूफी टच होता है। तो आजकल जो हम इतने गाने सुन रहे हैं फिल्मों में, जो पंजाबी म्यूज़िक सुन रहे हैं, उस सीन के बारे में आपका क्या कहना है, जिसमें ज़बरदस्त तरह से हिप हॉप होता है, स्टाइल होता है, ब्लिंग होता है जिसे कहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपको लगता है कि there is much more to Punjabi music, Punjabi music, Punjabi lyrics जो हैं वो इन सबसे ज़्यादा हैं।
Um, देखिए मैं तो आशिक हूँ पंजाबी ज़बान का, तो आप मुझसे पूछ नहीं कि मेरा महबूब कितना सुंदर है, तो मैं तो अब क्या ही कहूँ। um, मुझे लगता है कि um, जो पंजाबी म्यूज़िक है, जैसा आपने कहा कि इसका एक अंश मात्र ही आ, हम देख रहे हैं। और पर ऐसा हमेशा ही होता है, मतलब जो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री है वो जैसा कि नाम से ही जाहिर है हिंदी फिल्म इंडस्ट्री, अब उसके अंदर एक दूसरी ज़बान जो है तो उसकी एक ऊपरी लेयर ही आ सकती है। तो ये एक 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 मीडियम का सोच लें, ये इसकी एक खामी है या इसकी एक सीमा है। और ये मेरे ख्याल से पंजाबी लोगों के ऊपर ज़्यादा डिपेंड करता है कैसे अपने अपनी ज़बान को सामने ला सकते हैं। अच्छा हो अगर अच्छी लिरिक्स सामने आए और लोग उनको समझ के गाएं, क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट यही है। मतलब आप अगर दूसरी कोई लिरिक गा भी लेते हैं और उसको समझते नहीं हैं तो वो उसके अंदर एक अंतर्विरोध जो है वो लोगों को क्लियर समझ में आ जाता है, तो वो चीज़ ज़्यादा मकबूल होती नहीं। तो मैं यही मुझे बहुत उम्मीद है पंजाबी सीन से कि इसके अंदर अभी मैं और भी लोगों से बात कर रहा था आप ही के ऑफिस में, तो यही समझ में आ रहा है कि बहुत से समझदार लोग इस नई पीढ़ी ने प्रोड्यूस किए हैं और वो सब लोग जो हैं वो बहुत ज़बरदस्त म्यूज़िक एक क्रिएट कर रहे हैं। और म्यूज़िक ही नहीं, एक एक ओवरऑल पैराडाइम जो है नया वो क्रिएट हो रहा है। तो उसके नतीजे मेरे ख्याल से आने वाले कुछ वर्षों में हम ज़रूर देखेंगे, मुझे इसकी उम्मीद है बहुत।
तो बीबीसी हिन्दी के facebook live में ख़ास बातचीत रब्बी शेरगिल से। रब्बी, हम ये जानना चाहेंगे क्या आप, आप आपका स्टाइल सिंपल है एकदम, और कहीं ना कहीं क्या ये कॉन्शियस डिसीजन है, क्या ये आपका निर्णय है कि मैं इस तरह के संगीत से जो आजकल बहुत लोकप्रिय है लेकिन मैं वैसा नहीं हूँ और शायद मैं ये करना भी नहीं चाहूँगा ऐसे गाने की you know bling हो और लिरिक्स हो और हिप हॉप स्टाइल हो।
देखिए, आपने जो बात करी बहुत उसमें बहुत अच्छा सवाल है। मैं जब बड़ा हो रहा था, इस वक्त जो सारा म्यूज़िक है, जो सारा पॉप म्यूज़िक है, वो एक एक पश्चिमी म्यूज़िक है। उसके अंदर दो करंट्स हैं, दो जॉनर्स हैं, एक रॉक है, एक हिप हॉप है। हिप हॉप जो है थोड़ा स्लो है, थोड़ा बीट हैवी है, उसके अंदर एक फ्लेक्सिबिलिटी है। उसके अंदर आप आ, सिर्फ इंडियन म्यूज़िक नहीं और भी दूसरे वर्ल्ड म्यूज़िक जो हैं उसके अंदर इनकॉर्पोरेट हो सकते हैं। उसके अंदर उसकी ये खूबसूरती है। जो रॉक म्यूज़िक है वो थोड़ा सा अपनी फॉर्म को लेके एक एक स्ट्रिक्ट उसकी एक फॉर्म है। तो मैं जब बड़ा हो रहा था, I consider myself a rock musician. तो मैं अब आपको कोई म्यूज़िक अच्छा क्यों लगता है इसके बारे में, आपको आपको हरा रंग क्यों अच्छा लगता है या सफ़ेद क्यों अच्छा लगता है, इसके बारे में कोई बहस हो नहीं सकती। So I like rock music and उसके अंदर जो कहा जा सकता है और जो मैं कहना चाहता हूँ उसके लिए एक मुझे अपना अपनी एक स्ट्रैटेजी बनानी पड़ी, हर कलाकार को बनानी पड़ती है। And this is what I have. अब मैं जो रॉकर्स होते हैं वो वैसे ही बहुत ज़्यादा We don't really care about clothes. अगर आप देखेंगे जो हमारे जो लेड जेपलिन हैं, वो तो I love Led Zeppelin, वो तो शायद शर्ट ही नहीं पहनते थे।
हम्म, जी, जिनसे आप इन्फ्लुएंस भी हैं थोड़ा थोड़ा। हाँ जी।
<laughs> You know sir, rock music कहता था कि रॉक म्यूजिक का जो मेन एक फाउंडेशन है वो ये है कि वो एक स्टेटस को को चैलेंज करता है, जो भी हमारी कदरें कीमतें हैं उनको चैलेंज करता है। अगर उसके अंदर अगर आप, ये बहुत ज़्यादा मतलब मुश्किल काम है, बन ठन के हर वक्त बैठना, रोज़ सुबह उठ के सुर्खी बिंदी लगाना और मेकअप लगाना और कपड़े पहनना, ये मेरे को एक बहुत आ, मुझे कोफ्त होती है। मैं अपने पर्सनल अपने लेवल पे नहीं कर सकता हूँ और मुझे नहीं लगता है कि ये करने की, और it marks me out anyway, you know, it makes me stand out anyway, so why do I need to do this? Um, in any case I think I'd like who I am to be projected. मैं जो हूँ मैं वही प्रोजेक्ट करना चाहूँगा बजाय uh, उसके जो कर रहे हैं बहुत अच्छा, मतलब I have no problem with that, पर I think, और मेरे जो uh, मेरे जो दोस्त बने, जो मेरे कला दोस्त भी बने कला के क्षेत्र से, वो सब भी कुछ कुछ ऐसी सोच रखने वाले थे। आप आनंद सुरापर को मिलेंगे, वो तो आ, वो लाइन लगा के बॉम्बे के हर पब से निकाले जा चुके हैं <laughs> क्योंकि वो चप्पलें पहन के पहुंच जाता था। तो so this is just who we are. मतलब अब एम एफ हुसैन साहब जो हैं वो आ, वो अब एक आ, नकद नकद पैसे दे के एक फेरारी खरीदने की अगर वो आ, एक हिम्मत रखते हैं तो वो चप्पलें भी नहीं पहनते थे दूसरी तरफ।
अपनी पेंटिंग
So I think rock musicians जो होते हैं they they are little like this.
अपनी Journey में।
जी जी।
<laughs> अच्छा, एक बात मैं पूछना चाहूँगी कि ये सब कहते हैं कि हिंदी फिल्मों में बहुत पंजाबी म्यूज़िक सुनने को मिलता है, अरे पंजाबी खाना कितना बढ़िया होता है, अरे you know आजकल की पंजाबी फिल्में जो हैं वो भी अच्छा कर रही हैं और लोग सुन, लोग सुन रहे हैं उनके बारे में, लोग देख रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं क्या आपको लगता है पंजाबी लिटरेचर जैसा है जो उसका असली रूप है, या पंजाबी गीत जो है, जो लोकगीत हैं, वो कहीं ना कहीं इस भागदौड़ में पीछे हैं, या आपको लगता है कि अब जो जनरेशन आ रही है वो कहीं ना कहीं कोशिश करेगी कि जो पंजाबी लिटरेचर है एज it is वो आगे बढ़ रहा है?
देखिए उम्मीद है, हम तो उम्मीद करते हैं। बाकी इवन पंजाब का जो जो लिटरेचर है, मैं नहीं समझता हूँ कि वो उसको आप कोई अगर आप उसको कंपेयर करेंगे दुनिया के और जो बड़े कल्चर्स हैं उनके लिटरेचर के साथ, मुझे लगता है कि पंजाबी लोगों को भी अपने जो हाल के दिनों में उन्होंने जितना भी लिटरेचर का सृजन किया है उसको उसको एक क्रिटिकल इवैल्यूएशन ज़रूर उसकी चाहिए। हमारे इतनी बड़ी एक त्रासदी हुई हम लोगों के साथ, अपना बंटवारा हुआ, देश का बंटवारा हुआ, पंजाब दो फाड़ हो गया। अब इसके बारे में कोई बड़ी कविता नहीं है। एक ले दे के एक लोग बोलेंगे अमृता प्रीतम की एक कविता है, तो उसके अलावा और कोई कविता नहीं है। अब इतनी बड़ी त्रासदी हुई, अब इसके बारे में ये कहीं भी आपको इसका एक बिंब जो है, इसकी एक छवि जो है आपको कला में नहीं दिखती, पंजाबी कला में नहीं दिखती है। और इस तरह की बहुत सारी घटनाएं हुई हैं जो कि आपको नहीं दिखती हैं। पंजाबी लिटरेचर को एक कोई ऐसा यूनिवर्सल मेयार की कोई चीज़ प्रोड्यूस अभी उसकी करनी बाकी है, मैं समझता हूँ। बहुत सा हुआ है, पर उस मैं ये नहीं समझता हूँ कि हमने कोई we haven't produced a film like कोई हमने कोई मखमल बफ नहीं प्रोड्यूस किया है, हमने कियारोस्तमी नहीं प्रोड्यूस किया, हमने वोंग कार-वाई कोई प्रोड्यूस नहीं किया है, हमने फेलिनी प्रोड्यूस नहीं किया है। तो आ, मेरे ख्याल से दिल्ली अभी दूर है और पंजाबी कला की यात्रा जो है अभी इसको जारी रहना चाहिए। आ, हमें अभी जो मेरे ख्याल से एक बड़े किसी कलाकार के पैदा होने से पहले का एक दौर है, मुझे लगता है। हमें अभी इसके लिए ज़मीन तैयार करनी है। पंजाबी हम कहते हैं ज़मीन वत्तर करनी है तो अभी हमें ज़मीन तैयार करनी है। अभी मैं समझता हूँ मेरा काम है थोड़े से छींटे देने ज़मीन को, ताकि आने वाले दौर में कोई एक बड़ा एक वट वृक्ष पैदा हो सके।
आपने जो आवाज़ दी है वो फिल्मों में भी हमने सुनी है, चाहे वो दिल्ली हाइट्स फिल्म हो जिसमें तेरे बिन गाना था, या फिर जब तक है जान हो यश चोपड़ा की जो फिल्म है छल्ला की लबदा फिरे जो आपने सुना था, अगर वो गाना एक बारी हो जाए तो।
ठीक है, पहले मैं आपको बता दूं उसका जो सही उच्चारण है वो चल्ला की लब्दा फिर है।
छल्ला की लबदा फिरे।
चल्ला पंजाबी में चल्ला हम बोलते हैं सिली।
हम्म, हाँ, चल्ला, हाँ, की चल्ला पड़ना।
चल्ला
हम्म।
चल्ला की लबदा फिरे, चल्ला की लबदा फिरे, यारो दा घर केड़ा, लोकां नूं पुछदा फिरे, झੱਲਾ ਹੱਸਦਾ ਫਿਰੇ, ਝੱਲਾ ਰੋਂਦਾ ਫਿਰੇ, ਝੱਲਾ ਗਲੀ ਗਲੀ ਰੁਲਦਾ ਫਿਰੇ, ਝੱਲੇ ਤੂੰ ਸਭ ਦਾ, ਝੱਲੇ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਝੱਲਾ ਗਲੀ ਗਲੀ ਰੁਲਦਾ ਫਿਰੇ, ਝੱਲਾ ਕੀ ਲੱਭਦਾ ਫਿਰੇ, ਯਾਰੋ ਦਾ ਘਰ ਕਿਹੜਾ, ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਦਾ ਫਿਰ, ਚੱਲ
ये है एनर्जी। जब आप ऑफिस से थक के घर जा रहे होंगे तो ये एनर्जी की ज़रूरत है।
एनर्जी की जरूरत है, पानी वानी चाहिए भाई।
<laughs> तो ये खास बातचीत कर रहे थे बीबीसी हिंदी से facebook live पर रब्बी शेरगिल। रब्बी जी बहुत बहुत स्वागत है आपका और इस एनर्जी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.